हेलो दोस्तों, Bharatupdates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों आप सभी को हैप्पी महाशिवरात्रि। तो आज है दोस्तों 1 मार्च 2022 और आज की 14 इंपॉर्टेंट अपडेट्स आप सभी के लिए लेकर मैं यहाँ पर आ चुका हूँ। HPU PG result पर एक इम्पोर्टेंट मोस्ट इम्पोर्टेंट अपडेट है दोस्तों, उसके बारे में देखेंगे। और बाकी ये कुछ यहाँ पे बहुत सारी अपडेट्स हैं, इसके बारे में हम यहाँ पे वीडियो में देखेंगे, तो वीडियो को पूरा देख लीजिएगा तभी आपको पता चल पाएगा। ठीक है, चलिए फिर शुरू करते हैं पहली अपडेट के साथ। तो ये रही हमारी पहली अपडेट। हिमाचल में 24 घंटों में आए हैं कोरोना के 88 नए केस, 217 हुए ठीक। कांगड़ा में 30, मंडी में 19, चंबा में 12, शिमला में 10, सिरमौर में 6, हमीरपुर में 6, बिलासपुर में 2, कुल्लू 2, सोलन में 1 और कुल संक्रमितों की संख्या हुई 2,83,313। एक्टिव केस हुए 1014, अब तक जो है 2,78,177 जो है ठीक हो चुके हैं। तो ये दोस्तों अभी तक की लेटेस्ट अपडेट है यहाँ पे। चलिए नेक्स्ट अपडेट अभी देख लेते हैं। तो हिमाचल में पुरानी पेंशन बहाल करने के लिए मंथन, बजट बैठक में मुख्यमंत्री ने ली जानकारी। 55,000 करोड़ रुपए तक हो सकता है इस बार का बजट। तो राजस्थान सरकार कर चुकी है पुरानी पेंशन बहाल करने की घोषणा। यूपी पंजाब के चुनाव में भी बना है मुद्दा। तो यहाँ पर जो है दोस्तों चुनावी वर्ष में चार वर्ष को चार मार्च को जो है अपने कार्यकाल का अंतिम बजट पेश करने से पहले जयराम सरकार ने पुरानी पेंशन को बहाल करने के लिए मंथन शुरू कर दिया है। सोमवार को राज्य अतिथि गृह पीटरहॉफ में हुई बजट बैठक में मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने वित्त विभाग के अफसरों से इस बारे में विस्तृत जानकारी ली है। कैबिनेट बैठक 3 मार्च को दोस्तों यहाँ पे हिमाचल प्रदेश, प्रदेश विधानसभा सचिवालय के मुख्य समिति कक्ष में 3 मार्च को दोपहर 12 बजे कैबिनेट बैठक होगी। बैठक में बजट भाषण के ड्राफ्ट पर चर्चा होगी। बजट के आंकड़ों को भी मंजूरी दी जाएगी। मई 2003 से शुरू हुई नई पेंशन योजना, तो ये आप यहाँ पे देख सकते हो। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। महंगाई की मार, सूबे में रिफाइंड 20 वनस्पति घी 30 रुपये महंगा। रिफाइंड 130 से अब 150 रुपये प्रति लीटर हुआ। वनस्पति घी का दाम पहले 140 रुपये अब 170 रुपये प्रति किलो पहुंची कीमत। तो रूस और यूक्रेन के बीच चल रहे युद्ध के बीच महंगाई ने भी अपना असर दिखाना शुरू कर दिया है। बाजार में खाद्य तेल रिफाइंड 20 और वनस्पति घी के दाम 30 रुपये प्रति किलो बढ़ गए हैं। रिफाइंड तेल का 1 लीटर का पैक जो पहले 130 रुपये में था, अब नई दरों के बाद जो है 150 रुपये में बिक रहा है। वहीं वनस्पति घी का 1 किलो का पैक जो 140 से 170 रुपये में बिक रहा है। बताया जा रहा है कि रिफाइंड व घी में इस्तेमाल होने वाला आम ऑयल इंडोनेशिया और मलेशिया से आता है, जबकि सूरजमुखी का तेल यूक्रेन से आता है। निर्धन और मध्यम वर्ग पर महंगाई की मार पड़ी है। दुकानदारों ने बताया कि दाम में बढ़ोतरी हुई है और नए दाम पर खाद्य वस्तुओं बेची खाद्य वस्तुएं जो है बेची जा रही हैं। वेरका का पैकेट बंद दूध आज से 2 रुपये महंगा।
तो प्रदेश में बिरका कंपनी का पैकेट बंद दूध जो है एक मार्च से दो रुपये महंगा मिलेगा। कंपनी ने आधा लीटर से छः लीटर तक के पैकेट के दामों में दो रुपये का इजाफा किया है। बिरका का स्टैंडर्ड आधा लीटर दूध अब सत्ताईस के बजाय उनतीस रुपये में मिलेगा। टोंड मिलेगा पच्चीस बजाय सत्ताईस रुपये, डी टी एम तेईस के बजाय चौबीस रुपये और फुल क्रीम दूध तीस के बजाय बत्तीस रुपये में आधा लीटर मिलेगा। तो ये पूरे यहाँ पे बताए होंगे क्या प्राइस में आपको दूध मिलेगा, पूरा आप यहाँ पे देख सकते हो। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। शिक्षण संस्थानों में लगी बंदिशें और होंगी कम, गोविंद। तो ये शिक्षा मंत्री बोले कोरोना संक्रमण के मामले हुए कम, स्कूलों कॉलेजों में बड़ी संख्या। तो यहाँ पर दोस्तों शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह ठाकुर ने बताया कि प्रदेश के शिक्षण संस्थानों में लगी बंदिशें और कम की जाएंगी। कोरोना संक्रमण के मामलों में कमी आई है, स्कूल कॉलेजों में विद्यार्थियों की संख्या बढ़ी है। ऐसे में आने वाले दिनों में बंदिशों को कम करने पर सरकार विचार करेगी। बता दें कि स्कूलों में प्रार्थना सभा, गेल, खेल गतिविधियों पर रोक के अलावा अभी कक्षाओं में क्षमता के हिसाब से पचास फीसदी विद्यार्थी ही बिठाए जा रहे हैं। सोमवार को राज्य सचिवालय के पत्रकारों से अनौपचारिक बातचीत में गोविंद सिंह ठाकुर ने कहा कि जेबीटी भर्ती का परिणाम, परीक्षा परिणाम कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर को जारी करने के निर्देश दे दिए हैं। हाईकोर्ट से आए फैसले पर विधि विभाग से चर्चा के बाद आयोग को जल्द भर्ती परिणाम निकालने को कहा गया है। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। इसके अलावा बात करें मल्टीटास्क वर्कर भर्ती का कैबिनेट में होगा फैसला। तो शिक्षा विभाग में आठ हज़ार मल्टीटास्क वर्करों को के पदों को लेकर आगामी बैठक में जो है कैबिनेट बैठक में जो है फैसला होगा। साक्षात्कार के आधार पर इनकी भर्तियां की जाएंगी। हाईकोर्ट के आदेशों के बाद भर्ती रुक गई थी, अब अगली कैबिनेट बैठक में इसको लेकर प्रस्ताव लाया जाएगा। मेरिट आधार पर साक्षात्कार लेकर इनका चयन किया जाएगा। बाकी पूरा दोस्तों आप पढ़ना चाहो तो यहाँ पे पढ़ सकते हो। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। सूबे के तीन सौ सत्रह विद्यार्थी अभी भी फंसे हैं यूक्रेन में, जयराम। सीएम ने विद्यार्थियों और उनके माता पिता से की वर्चुअल बातचीत। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि हिमाचल प्रदेश के तीन सौ सत्रह विद्यार्थी अभी भी यूक्रेन में फंसे हैं। प्रत्येक छात्र को सकुशल घर वापस लाने के लिए प्रयास किए जा रहे हैं। सोमवार को मुख्यमंत्री ने यूक्रेन में फंसे विद्यार्थियों और उनके माता पिता से वर्चुअल बातचीत की। मुख्यमंत्री ने कहा कि यूक्रेन में फंसे लोगों से समुचित समन्वय के लिए राज्य सरकार ने एक हेल्पलाइन स्थापित की है। हेल्पलाइन पर अब तक दो सौ अठारह लोगों ने पंजीकरण करवाया है। अब तक हिमाचल प्रदेश में एक सौ दो विद्यार्थी भारत पहुंच चुके हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि यूक्रेन में फंसे विद्यार्थियों की कुशल स्वदेश वापसी के लिए राज्य सरकार हर संभव प्रयास कर रही है। और मुख्यमंत्री ने यूक्रेन में फंसे विद्यार्थियों को यूक्रेन में भारतीय दूतावास की दिशा निर्देशों का सख्ती से पालन करने का परामर्श यहाँ पे दिया है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। स्कूलों के बाहर तैनात किए राइडर तैनात किए जाएंगे traffic rider IO, traffic jam से निपटने की कवायद शुरू। तो राजधानी के स्कूलों में खुलने के बाद जो है ट्रैफिक व्यवस्था बहाल रखने के लिए शिमला पुलिस ने खास तैयारी की है। स्कूलों के बाहर अव्यवस्था के कारण ट्रैफिक जाम न लगे, इसके लिए ट्रैफिक बाइक राइडर और आईओ इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर की तैनाती रहेगी। सुबह के समय स्कूल लगने और छुट्टी के समय यह तैनाती होगी। स्कूली बच्चों की सुरक्षा भी होगा होगी सुनिश्चित। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। ड्रोन प्रशिक्षण बनेगा निजी विद्यालयों के लिए पाठ्यक्रम का हिस्सा। इंजीनियरिंग, कृषि और बागवानी कोर्स में नए शैक्षणिक सत्र से बदलाव की तैयारी। सभी निजी विश्वविद्यालयों से एक माह के भीतर मांगी तैयारियों की को लेकर रिपोर्ट। तो अब जो है देश और विदेश में बढ़ रहे ड्रोन इस्तेमाल को देखते हुए हिमाचल प्रदेश के निजी विश्वविद्यालयों में ड्रोन प्रशिक्षण का पाठ्यक्रम का हिस्सा बनाने का फैसला जो है लिया गया है। प्रदेश के निजी विश्वविद्यालय में इंजीनियरिंग, कृषि और बागवानी कोर्स में नए शैक्षणिक सत्र से बदलाव करने की तैयारी है। चलिए दोस्तों पूरा पढ़ना चाहते हो यहाँ पे पढ़ सकते हो। नेक्स्ट अपडेट ये रही, 522 क्लर्क और कनिष्ठ बनेंगे वरिष्ठ सहायक। तो राज्य सचिवालय में कार्यरत 522 क्लर्क और कनिष्ठ सहायक सात वर्ष की नियमित सेवा के बाद वरिष्ठ सहायक बन सकेंगे। तो यहाँ पर जो है ये कर्मचारी बीते लंबे समय से भर्ती एवं पदोन्नति नियमों को अधिसूचित करने की मांग यहाँ पे कर रहे थे। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, वीकेंड के बाद सोमवार को ही से रही सैलानियों की रौनक। राजधानी के होटलों में पचहत्तर फीसदी तक तक ऑक्यूपेंसी। बर्फबारी के आकर्षण से खींचे चले आए सैलानी। तो वीकेंड के बाद सोमवार को भी पहाड़ों की रानी शिमला में सैलानियों की खूब रौनक रही। शनिवार को हुई बर्फबारी के बाद बड़ी संख्या में सैलानियों ने शिमला का रुख किया। रविवार के बाद सोमवार को भी शहर सैलानियों से गुलजार दिखा। मंगलवार को शिवरात्रि की छुट्टी के चलते बड़ी संख्या में सैलानी शिमला में जुटे हुए हैं। शिवरात्रि की छुट्टी के चलते भी रुके हैं सैलानी। तो ये दोस्तों यहाँ पे कुछ अपडेट है। नेक्स्ट अपडेट ये रही, प्रदेश में आज बारिश बर्फबारी के आसार, चार मार्च को मौसम साफ। तो दोस्तों हिमाचल के मध्य और उच्च पर्वतीय क्षेत्रों में मंगलवार और बारिश और बर्फबारी के आसार हैं। मैदानी जिलों ऊना, बिलासपुर, हमीरपुर, कांगड़ा में मंगलवार को मौसम साफ रहेगा। और बाकी यहाँ पे प्रदेश के सभी क्षेत्रों में दो और तीन मार्च को मौसम खराब बना रहने का पूर्वानुमान यहाँ पे जारी किया गया है। चार को मौसम साफ रहेगा। सोमवार को खिली रही धूप, तापमान बढ़ा। इस बार फरवरी महीने में सामान्य से चौबीस फीसदी कम हुई बारिश। तो ये आप पूरा दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो। नेक्स्ट अपडेट ये रही, बीडीएस के पहले राउंड में खाली बची सीटें। तो बीडीएस में डेंटल कॉलेज पांवटा साहिब में इक्यासी सीटें खाली रह गई हैं। इसमें एचपी कोटा की इकतालीस, मैनेजमेंट कोटा की चालीस, भूटिया डेंटल कॉलेज नालागढ़ में कुल उनचास सीटें हैं। इनमें से इक्कीस एचपी, अट्ठाईस मैनेजमेंट कोटा की। डेंटल कॉलेज सुंदरनगर में पैंतालीस खाली सीटें हैं। इनमें बाईस जो है एचपी और तेईस जो है मैनेजमेंट कोटा से हैं। शिमला डेंटल कॉलेज में खाली जो है पच्चीस सीटें एचपी कोटा की बची हुई हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, खाली रही तीन सौ बहत्तर सीटों के लिए दूसरे चरण की काउंसलिंग चार मार्च से। नैचुक मेडिकल कॉलेज ने की तैयारियां, आठ मार्च से दाखिला प्रक्रिया होगी शुरू। बीडीएस की दो सौ और एमबीबीएस की एक सौ बहत्तर सीटें हैं अभी भी खाली। कॉलेजों में खाली रही एमबीबीएस की सीटें। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, एमए फिजिकल एजुकेशन एमपीएड की प्रवेश सूची जारी। तो इनके लिए दोस्तों प्रवेश सूची प्रथम वर्ष की प्रवेश सूची जारी कर दी गई है। इस विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर उपलब्ध करवाया गया है। इस प्रवेश सूची में शामिल छात्रों को चार मार्च शाम पाँच बजे तक जो है शुल्क जमा करवाने होंगे। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। तो दोस्तों आपके लिए एक इम्पोर्टेंट अपडेट है, जो भी पीजी के स्टूडेंट्स हैं रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, तो एचपीयू में बैठे ईआरपी प्रोजेक्ट के कर्मचारी परिणाम जल्द घोषित करने का किया दावा। तो इसे हम पूरा ही देखेंगे क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। हिमाचल विश्वविद्यालय में ईआरपी प्रोजेक्ट का कार्य देख रही कंपनी ने अपने कर्मचारी विश्वविद्यालय में बैठा दिए हैं। कंपनी के अधिकारी और स्टाफ की टीम परिणाम तैयार करने में जुट गए हैं। विश्वविद्यालय में बैठी कंपनी की टीम दिन रात एक कर रुके पड़े परीक्षा परिणामों को तैयार करने में लगी है। तो आपका कल कमेंट भी आ रहा था बहुत सारे कि हमारे रिजल्ट कब आएंगे, बाकी जो बच गए हैं तो उनके रिजल्ट मैंने आपको कहा था कि लाइन वाइज सभी के अभी वहाँ पे बारी बारी से सभी के रिजल्ट आएंगे। तो विश्वविद्यालय प्रशासन ने कंपनी को तीन मार्च से पहले सभी परीक्षा परिणाम घोषित करने की समय सीमा दी है। तो देखते हैं तीन मार्च तक रिजल्ट आते हैं, तीन मार्च से पहले रिजल्ट आते हैं या नहीं आते हैं, आने तो चाहिए। विश्वविद्यालय प्रशासन का हर संभव प्रयास रहेगा कि जिन छात्रों की तीन मार्च से अगले सेमेस्टर की परीक्षाएँ शुरू हो रही हैं उनके पिछले नतीजे घोषित कर दिए जाएँ। गौरतलब यह है कि हाल ही में विश्वविद्यालय के कुलपति ने कंपनी की व्यवस्था दुरुस्त करने के लिए निर्देश दिए थे। इसके बाद कंपनी प्रबंधन हरकत में आया। अभी करीब साठ हज़ार छात्रों का परीक्षा परिणाम रुका पड़ा है। कंपनी के करीब अठारह कर्मी ऑन स्क्रीन मूल्यांकन के लिए आए अवार्ड के आधार पर परीक्षा परिणाम तैयार कर रहे हैं। अब सवाल ये भी है कि यदि तीन मार्च तक नतीजे आए नहीं, यदि तीन मार्च तक नतीजे आए तो छात्र कैसे उन्हें परीक्षा फॉर्म भर पाएंगे। छात्रों की समस्या का निपटारा करने के लिए हेल्प डेस्क अभी तक शुरू नहीं हो पाया है। विश्वविद्यालय के परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर जे एस नेगी ने कहा कि कंपनी का स्टाफ पीजी के पिछले नतीजे तैयार कर रही है। तीन मार्च से शुरू हो रही परीक्षा से पूर्व परिणाम घोषित करने के लिए पूरे प्रयास किए जा रहे हैं। तो तीन से पहले यहाँ पे कहा है कि आपके रिजल्ट आ पाएंगे, यानी कि आज आ, या कल आपके रिजल्ट यहाँ पे आ पाएंगे, ये यहाँ पे कहा गया है। क्योंकि जो टीम है जो रिज़ल्ट बनाती है, ईआरपी की जो टीम है वो यहाँ पे विश्वविद्यालय में आ चुकी है और जो विश्वविद्यालय के कर्मचारी हैं वो भी इसी काम में जो है लगे हुए हैं। तो आपका रिज़ल्ट दोस्तों अभी ज़्यादा टाइम तो लगेगा नहीं, तीन मार्च से पहले पहले उन्होंने कहा है। तो आज का दिन है और कल का दिन है वो भी देख लेते हैं, ठीक है, ये रिज़ल्ट आ जाएगा आपका, ठीक है। कल भी किसी का रिज़ल्ट आया था, तो कल कल परसों आया था किसी का रिज़ल्ट ना, वो भी दो सब्जेक्ट का रिज़ल्ट आया, मैथ्स का आया था और केमिस्ट्री का आया था ना, उससे पहले दो तीन का और आया था, अब बाकियों का भी अभी धीरे धीरे आने लग जाएगा, ठीक है। तो ये थी दोस्तों आज की कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.